हरे कृष्णा, मैं नवनीत व्यास एस्ट्रो चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। देखिए, आज हम चर्चा करेंगे नीच ग्रहों के उपायों के बारे में, Debilitated Planets. 90% जब हम एक kundali देखते हैं तो उसमें कोई ना कोई ग्रह जो है वो हमें Debilitated या नीच मिल जाता है। आज मैं आपके साथ 100% श्योरिटी के साथ गारंटी वाली एक रेमेडी शेयर करने वाला हूं, जो मैंने अपने गुरुओं से सीखी और अपने फॉलोअर्स के साथ उसको एक्सपेरिमेंट किया और 100% एक्यूरेट रिजल्ट्स हमें उससे मिले हैं। सबसे पहले एक ग्रह, एक पर्टिकुलर राशि और उस राशि के अंदर एक पर्टिकुलर nakshatra और उस nakshatra के अंदर एक पर्टिकुलर पदा के अंदर नीच का माना जाता है, Debilitated. अब नीच के ग्रह का मतलब क्या है? नीच के ग्रह का मतलब है कि कहीं ना कहीं उस ग्रह को ऐसा स्थान मिला जहां पर ग्रह परफॉर्म नहीं कर पा रहा। परफॉर्म क्यों नहीं कर पा रहा? Because या तो कहीं ना कहीं उनके तत्व मैच नहीं होते हैं, या वो nakshatra की पदा के पीछे एक माइथोलॉजिकल स्टोरी है, या एक ग्रह अपने आप को एक डिफिकल्ट भाव में, एक डिफिकल्ट सिचुएशन में काल पुरुष की kundali में पाता है। डिबिलिटेशन के ऊपर मैंने एक पूरी वीडियो बना के रखी है कि एक ग्रह एक पर्टिकुलर हाउस, एक पर्टिकुलर साइन में काल पुरुष की kundali में क्यों नीच का हुआ। परंतु आज वो टॉपिक नहीं, आज रेमेडी की बात करेंगे हम, उपाय की बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले तो मैं व्हाइट बोर्ड ले लेता हूं और जितनी भी वीडियोस यूट्यूब पर हैं, किसी भी वीडियो के अंदर जो उपाय मैंने देखे या बताए गए हैं, मुझे नहीं लगता कि उसमें से किसी भी उपाय में आपको इतना बेनिफिट होगा जो इस पर्टिकुलर वीडियो में आप बेनिफिट ले पाएंगे। That is my guarantee to you. अगर आपकी kundali में कोई नीच का ग्रह है, जो मैं आज आपको उपाय बताऊंगा, आप ये करें और फिर आप मुझे बताएं, right? Just tell me, give me the feedback within 2 months, 3 months कि आपको कितना आराम वहां से मिला। ओके, सो फटाफट से आपको मैं व्हाइट बोर्ड की तरफ ले जाता हूं। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये जानना कि कौन सा ग्रह कौन सी राशि में जो है, ये मैं बहुत लेमैन टर्म्स पे बता रहा हूँ। इसके दो सेट ऑफ remedies हैं। पहली जो रेमेडी है वो साइन बेस्ड है। अब साइन बेस्ड में कंफ्यूजन रहती है कि सर आप तो ये कहते हैं कि एक ग्रह पर्टिकुलर नक्षत्र पर्टिकुलर पदा के अंदर नीच का होता है, पूरे साइन में नहीं। Is the statement correct? The statement is absolutely correct. Then when you make a kundali, तो उसमें एक राशि में पूरी 0 से लेकर 30 डिग्री में जब भी एक ग्रह आ जाए, मान लीजिए सूर्य तुला में आ जाए, तो उसको वो नीच बोल देते हैं। Why? It is <coughs> near debilitation. अब मेरी बात समझिए, एक पर्टिकुलर नक्षत्र में, एक पर्टिकुलर पदा में एग्जैक्टली नीच का होना और नियर डिबिलिटेशन होना, right, they are two different aspects. अब जब हमें एक ग्रह नीच राशि के अंदर नजर आता है, उसकी रेमेडी की आज चर्चा करेंगे। अगर एक ग्रह पर्टिकुलर नक्षत्र और पर्टिकुलर उसी पदा के अंदर आ गया जहां पर उसकी एग्जैक्ट डिबिलिटेशन है, उसके लिए जो रेमेडी करनी पड़ती है वो नक्षत्र बेस्ड रेमेडी करनी पड़ती है, which I will teach you, you know, in the next video. But today, 90%, you know, you will find planets in the debilitated Rashi, not in the exact nakshatra pada. Okay, but if you get, then it is extremely debilitated. And then we do a nakshatra based remedy based on that nakshatra, based on that pada. I hope I have cleared it. Now, Surya is debilitated in Libra. Chandra, you know, is debilitated. I'm just talking about the Rashi, is in Scorpio.
Okay. Mangala, Mars is debilitated in Cancer. Mercury is debilitated in Pisces. Then Guru, Jupiter, Dev Guru Brihaspati is debilitated in Capricorn. Shukra, Venus is debilitated in Virgo. Shani, Saturn is debilitated in Aries. Rahu is debilitated in Scorpio slash Sagi. You know, even Sagi doesn't do well. Okay, and Ketu is debilitated in Taurus oblique Gemini. So I consider both, but the exact debilitation is Scorpio and Taurus. Now, you see, what exactly is the meaning of debilitation so that you can understand the meaning of the purpose of this remedy. Debilitation means that a planet is not aware of its principles. Suppose अगर आप भारत में आए और आप विदेशी हैं और आपको भारत के बारे में कुछ भी नहीं पता है, उसका रहन सहन, ट्रांसपोर्टेशन, रास्ता, होटल्स, भाषा, language, how will you feel? You feel feel lost. ग्रह कभी भी आपको डायरेक्टली नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, चाहे आपके जैसे भी कर्म हो। ग्रह आपकी बुद्धि को खराब करते हैं, आपके माइंड को खराब करते हैं। You take wrong decisions in life. They work on your thought process. And if you have a chaotic thought process, that is equal to a Neech Graha, a debilitated planet, because the energy of that planet is creating the chaos here, and this, the mind is creating it everywhere. Now the dasha starts.
and you are in trouble. You go to an astrologer, आप एक एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं, सूर्य नीच में है, वो सूर्य के उपाय करवाने लग जाते हैं। सूर्य को बल दे दो, सूर्य आपका योग कारक है, अगर मारक है तो आप ये मंत्र करो, based on Surya only. But do you think that is the right approach? Suppose you are a planet and you come to India and you're not aware of anything about India and nobody's helping you in India. What will you do? You will go to the president of the country. जब कोई इंसान को सुप्रीम कोर्ट से भी सजा मिल जाती है तो वो हार के देश के राजा के पास जाता है, to the president of that country. Now president can help because he's the supreme authority. Now the thing is, if Surya is debilitated in Libra, the lord of the Libra is Venus. So the remedies that are required is not of the sun, but that of the Venus. What is the Neech Bhanga principle? The Neech Bhanga principle is only created by this principle. If Venus is strong in the Kendra या दृष्टि है या युति है शुक्र की, तो नीचता भंग हो जाएगी। That means Venus is powerful sitting together or in the Kendra or aspecting. So technically you should not approach Sun. You should approach Venus. But now, what remedy will you do for Venus? If you make Venus strong, अगर आप शुक्र को स्ट्रॉन्ग कर भी लेंगे, वो सूर्य को प्रोटेक्ट कर लेगा, सूर्य को उसकी नीचता को बचा लेगा। But that is only a cure. That is only a cure. Cure means कि आपके जीवन में प्रॉब्लम आएगी, उस प्रॉब्लम का कोई सोल्यूशन ही नहीं निकलेगा, उसका कोई सोल्यूशन निकल आएगा। इनफैक्ट प्रॉब्लम आएगी, सोल्यूशन उसका हो जाएगा। That is the cure. आप बीमार हुए, आपने दवाई खाई, आप ठीक हो गए, लेकिन आप फिर बीमार हो सकते हैं, आपकी इम्यूनिटी अगर वीक है। मैं आपको एक ऐसा उपाय आज की डेट में बताऊंगा which is a permanent solution for lifetime. It is not a cure, it is a solution, permanent solution. The solution is is with Shivji, Bhole Baba. Because नीच ग्रहों का सॉल्यूशन भोलेनाथ ने अपना एक स्वरूप, एक शक्ति देकर हमारे देश को, हमारी धरती को उन्होंने ये सॉल्यूशन दिया है। Every rashi has a Jyotirlinga attached to it. अब यहां पर कंफ्यूज मत होइएगा। एक ज्योतिर्लिंग होता है जो आपका kundali में से हम निकाल के देते हैं कि आपकी kundali इस ज्योतिर्लिंग को बिलोंग करती है, which is your destiny, you know, कि आपको मुक्ति मिलेगी तो उस ज्योतिर्लिंग से मिलेगी। ये कैलकुलेशन मैं अपने स्टूडेंट्स को देता हूं एक पर्टिकुलर nakshatra में, एक पर्टिकुलर समय में, because it is a very powerful suggestion. I am not going to give it here. Neither my gurus have given it openly, they have never. जो मैं आपको आज बता रहा हूं, it is very different from calculating the Jyotirlinga of your Kundali. No, what we are doing here is just understanding the Jyotirlinga of the Rashis and then selecting a Jyotirlinga for a debilitated planet only. I'll tell you what is the process. Process is that for Aries, okay, the Jyotirlinga is Rameshwaram. For Taurus, the Jyotirlinga is Somanath. For Gemini, the Jyotirlinga is Nageshwara. Nageshwara. For Cancer, the Jyotirlinga is Omkareshwara. Omkareshwara. For Leo, the Jyotirlinga is Baidyanath.
For Virgo, now these Jyotirlingas are associated with the Rashis. For Virgo, the Jyotirlinga is Mallikarjun, Malika Arjuna. For Libra, the Jyotirlinga is Mahakaleshwara, Mahakaleshwara. For Scorpio, the Jyotirlinga is Grishneshwara. For Sagittarius, the Jyotirlinga is Vishwanatha, Vishwanatha. For Capricorn, the Jyotirlinga is Bhima Shankara, Bhima Shankara. For Aquarius, it is Kedarnath. And for Pisces, it is Triambakeshwara, Triambakeshwara. Okay, so these are the Jyotirlingas. Now, Sun is debilitated in Libra, but it is exalted in where? It is exalted in Aries. Now, this is the catch. Okay, so it gets a lot of energy and confidence in Aries, right? हमें ग्रह को एक सपोर्ट देनी है, हमें ग्रह को कॉन्फिडेंस देना है, हमें ग्रह को एनर्जी देनी है। So you will actually do the prayers, mantras and pujas of the Jyotirlinga in which the planet is exalted.
So for sun, debilitated sun, Neech Surya, you will start praying to Rameshwara. For moon is debilitated in Scorpio, but it is exalted in Taurus. You will immediately start praying to Somanatha. For Mars, it is debilitated in Cancer, but exalted in Capricorn. So you'll certainly go to Capricorn and start praying to Bhima Shankara. Immediately pack up your bags if you have a debilitated Mars and go to Bhima Shankara. Do a Rudra Abhishekam there or whatever puja is allowed there. Just go ahead and do it. Based on the circumstances, based on the current COVID situation, just go there and do whatever puja is allowed. Just go and do it there. And if you can't do it, एक छोटी सी भीमा शंकरा की एक इमेज लेकर आइए, मंदिर में रखिए उसको फ्रेम करवाकर, और वहां बैठकर आप ओम नमः शिवाय की मालाएं कर सकते हैं। इसका एक मंत्र होता है, secret मंत्र, हर एक पर्टिकुलर Jyotirlinga का। वो मंत्र मैं एक पर्टिकुलर nakshatra में ही अपने फॉलोअर्स को दे सकता हूं और वो इंडिविजुअली दे सकता हूं, because there are protocols behind giving a mantra. It is, they are not prasiddh mantras. They cannot be given just like that. They cannot be. In a particular nakshatra, in a particular, looking at a particular direction and based on a particular chart, that if there are 3 debilitated planets or 4 debilitated planets, कौन सा मंत्र किस समय देना है और किस दिन करना है, that is very very important. So this is the remedy. और भोले बाबा इतने भोले हैं कि आप ओम नमः शिवाय का भी पाठ कर देंगे तो भी आपको रिजल्ट मिलेगा, थोड़ा डिले से मिल जाएगा, it may not be very quick, but आपको रिजल्ट मिल जाएगा। It is just like अगर आपको एग्जैक्ट रास्ता पता हो तो आप 15 मिनट में पहुंच जाओगे, अगर आपको एग्जैक्ट रास्ता नहीं पता तो आप 40 मिनट में, 35 मिनट में पहुंच जाओगे, पहुंच जाओगे। बट डेस्टिनेशन पता होनी चाहिए। That's the most important thing. Destination I have told you. For an example, Mercury, Mercury Pisces, but it is exalted in Virgo. So you straight away jump to the Virgo, Mallikarjun.
Similarly, if Jupiter is debilitated in the Capricorn, but it is exalted in Cancer, immediately just go to Omkareshwara and start doing the mantras. You will get the picture of every Jyotirling on the internet. Just get it downloaded, get it framed. Sit in front of it, connect with that Jyotirlinga and pray कि जब भी मुझे मौका मिलेगा, as soon as possible, जल्दी से जल्दी, I'll go to that Jyotirlinga and I'll do the prayers. I'll do the Rudra Abhisheka, मैं वो करूंगा, मैं जल चढ़ाऊंगा, मैं वहां बैठकर साधना करूंगा और अपनी जिंदगी डेडिकेट करूंगा। Especially this is very effective if the Mahadasha is going on of a debilitated planet. It will give you immediate relaxation. But when it comes to a particular pada, and if you have a planet in exact same pada of debilitation of the planet, then along with this, there are some remedies that are nakshatra based, that are pada based, which I'll be sharing with you in the next video, not in this video. I want you to digest this first. I'm giving you a broader view here. And thanks to my Guruji, thanks to, you know, all those learned people who've got this. Thanks to, you know, because this technique was actually, you know, in according to me, because I have learned it from Sanjay Raji. So this is a tried and tested thing that you can do. It has 100% great results. Trust me, with my so many followers, just giving or just directing them towards the Jyotirlinga that can cure a debilitated planet is definitely, you know, this has worked. Look at Saturn. Saturn is debilitated in Aries, but it is exalted in Tula. Just, just run to Mahakaleshwara and you see the results. Immediately, if you're running the dasha, you'll start feeling better about everything. Immediately, the things will turn around. So this is a gift that I have given to you people.
in a very very simple way, in a very very organized way. Just go, do it and give me the feedback. I will wait for it. And if you like the video, please subscribe to my channel. एक लाइक बनता है, कमेंट बनता है, जरूर दीजिएगा। I'll come up with another video. Till then, Hare Krishna. बहुत बहुत धन्यवाद।